हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक दोस्तों बात करेंगे आज के इस वीडियो में शीबा इनु कोईन, डॉज कोईन, मीम कोईन, बॉंक पेपे और ऐसे मीम कोईन्स के जिनको लेकर कुछ जिनों पहले काफी जादा नेगेटिविटी मार्केट में देखने को मिल रही थी लेकिन हम पंप देखने को मिला है एक या दो नहीं लगबग यहाँ पर 6-8 महिने में उतना पंप यहाँ पर लास्ट 24 ओर्स में इन कोईन्स के प्राइज में ही देखने को मिल गया तो क्यों यहाँ पर इनका प्राइज बढ़ आ है और क्यों इनमें पोटेंशियल है क्यों आपको मी इस वीडियो में बात करेंगे साथ ही अगर हम सबसे पहले मार्केट केपिटलाइजिशन की बात करें जहाँ पर मीम कोईन का मार्केट के पर वो आप देखिए कितना हो चुगा है 33 बिलियन डॉलर वॉल्यूम आप देखिए 82 परसें वॉल्यूम यहाँ पर इंक्रीज इस्पेशली मीम कोईन को जो लोग गालियां देते हैं शीवा इनु कोईन को डॉज कोईन को उनको मेरा यहाँ पर एक जवाब है कि इनका प्राइस क्यों बढ़ रहा है और क्यों आने वाले टाइम में बढ़ भी सकता है क्यों यहाँ पर बर्निंग नहीं होने के इसको ब्रेक किया और अल्मोस यहाँ पर 0.12 डॉलर पर यह पहुँच चुका है लास्ट 24 और में अगर आप देखें लगबग यहाँ पर 30 परसें बढ़ा हुआ लास्ट 7 डेज में इसकी परफॉर्मेंस देखिए लगबग यहाँ पर 53 परसें बढ़ा हुआ और मार्केट बढ़ा है जिसको फॉलो कर सकते हैं डॉर शीबा बोंग क्योंकि डॉर जो शीबा दो लीट करते हैं अभी तक नहीं बढ़ा है मतलब बढ़ सकते हैं और बढ़े इनका प्राइस आप देखिए यहाँ पर प्राइस बढ़ गया है लास्ट 24 और उस में शीबा इनु कोई ल लेवल पर पहुँच चुका है 1.4 का एक मेजर रेजिस्टेंस है जिसको अगर आप देखे इसने यहाँ पर ट्राइ किया हुआ है लेकिन इसे यहाँ पर ब्रेक नहीं कर पाया और अभी यहाँ पर 1.3 के लेवल पर फिर से आचुका है लेकिन उसके बावजुद सेवन डे के असपास इसका मार्केट केप देखने को मिल रहा था और अब कहां पहुँच गया है 8 बिलियन डॉलर और मार्केट केप के बिस्स पर यह जो कोईन है वो 16 नमबर पर आ चुका है तो एसे ही नहीं यह तो काफी बड़ा अमाउंट आया था और अमाउंट आएगा तो यह आपको टॉप 15 में और उसके बाद 12 वो 10 के अराउंट भी देखने को मिल सकता है यहाँ पर कुछ ऐसे कोईंस जिन में मुमेंट देखने को नहीं मिलिये अगर हम बात करें ऐसे कोईंस की तो काफी कम मीम कोईंस है क्योंकि जादा तर मीम कोईंस यहाँ पर अच्छे खासे प्राइजस में देखने को मिल रहा है फ्लो की इनू लगबग लाज सेवन देज में 68% बढ़ चुका है मीम कोईं इसके अलावा बोन सीवा स्वेप भी आप देख सकते हैं यहाँ पर हम बात करते लगातार बोन टोकन की जिसको मीम की केटेगरी में डाला जरूर है लेकिन फर्णामेंटली स्ट्रोंग कोईन है 26% यहाँ पर यह भी बढ़ा हुआ है बोन सीवा स्वेप अगर हम बात करें अपने आल टाइम हैं से 98% कम चल रहा है तो इस पर भी आपको फोकस करना चाहिए साथ ही यहाँ पर सीओ क्यू इनू जिसके बारे में भी हमने काफी सारे व बढ़ा हुआ है तो इंतजार करिए आपका कॉइन भी यहाँ पर बढ़ सकता है क्योंकि अगर आपने किसी भी कॉइन को पर्चेस किया है तो उसे सोच समझ कर ही पर्चेस किया होगा थोड़ा अहां पर रिसर्च किया होगा हमने यहाँ पर डॉज लोन मार्स के बारे में आपको लगबग 30% यहाँ तक की 50-60% का प्रॉफिट निकाल कर दे दिया जो आपको लगबग 4-5 सालों में मिलता तो यह एक बड़ी बात है दोस्तो इसी वज़ा से क्रिप्टो इंडस्ट्री को काफी लोग यहाँ पर पसंद भी करते हैं और काफी लोग इसमें इंवेस् करने के लिए आप प्री प्लान रहिए थोड़ा प्लानिंग के साथ इंवेस्ट करेंगे तो आपको यह प्रॉफिट जरूर निकाल कर देगी इंडस्ट्री और इसी वज़ए से आने वाला जो बूल रने वो काफी बड़ा हो सकता है जिसमें इंवेस्मेंट करने के लिए आपको अपने पॉर्टफोलियो को डाइवर्सी 5 बनाना पड़ेगा मतलब यहां पर आप मीम कोईंस को भी रखें क्योंकि यह काफी ज़्यादा जरूरी होंगे साथ यहां पर फंडामेंटली स्ट्रोंग कोईंस अलग अलग के टेग्रीज वाले कोईंस को भी आपको रख यहां पर आपकोई यहां पर आपकोई Today